जोहार, मैं आनंद कुमार। दोस्तों, आज एक कहानी सुनाऊंगा आपको। तो दोस्तों, हम लोग सब हितोपदेश, पंचतंत्र, बोध कथाएं पढ़ते आए हैं, तो आज एक कथा ये भी है और ये कहानी मनुष्य ने लिखी है, तो जाहिर है वह मच्छर को छोटा ही कहेगा। अब मच्छर भले ही बड़ा राजा हो, लेकिन मनुष्य के लिए तो वह छुटकू सा ही होता है। तो वो एक छोटा सा मच्छर था, मगर मच्छरों का बड़ा सा राजा था। अब उसे सम्राट ही कह लीजिए, हृदय सम्राट भी कह सकते हैं, मर्जी आपकी है। मच्छर किंग को रहने के लिए कोई जगह चाहिए थी। दरअसल वो पहले एक छोटा सा मच्छर था, लेकिन अपने परिश्रम से और अपनी लोकप्रियता से राजा बन गया। तो राजा और उसके फॉलोअर जो अब तक पेड़ों में, गोबर के टीलों पर और गड्ढों में रहते थे, उन्हें अब स्टेटस के अनुसार बेहतर जगह चाहिए थी रहने को। गर्म, नर्म, हवादार और खुली जगह। ऐसी जगह की तलाश में सारे कारिंदे निकले। वहीं कुछ दूर पर एक विशाल हाथी चर रहा था। जैसा विशाल हाथी वैसा ही बड़ा उसका कान, लंबी गहरी सुरक्षित जगह। कान का जो विशाल पिन्ना था वो किसी महल के मेहराब से कम न था। यही उचित जगह थी। राजा को सूचना दी गई तो वो बड़ा एक्साइटेड हो गया। पचहत्तर साल के ज्ञात इतिहास में कोई मच्छर किसी हाथी के कान में नहीं रहा था, ये पहली बार होने जा रहा था। लेकिन राजा कृपालु भी था। उसने कहा कि आखिर हाथी के कान में रहना है तो हाथी से भी पूछ लिया जाए, वह प्रजा है तो क्या हुआ, उसके भी राइट्स हैं। राजा के वचन सुनकर कारिंदे हाथी के पास पहुंचे। उसे बताया, ओ हाथी, मच्छरों के राजा महाराजाधिराज परम लोकप्रिय वीर बलशाली मच्छरेंद्र जी महाराज ने तेरे कान को अपना महल बनाने का निर्णय किया है। बोल, तुझे कोई ऐतराज तो नहीं? हाथी ने अपने कान के पास कुछ भिनभिनाहट सुनी और ध्यान नहीं दिया। कारिंदों ने हाथी से तीन बार यही सवाल किया, लेकिन हाथी को सिर्फ भिनभिनाहट सुनाई दी। जब हाथी से कोई उत्तर नहीं मिला तो हाथी के मौन को स्वीकृति मान ली गई। राजा को सूचित किया गया और तमाम गाजे बाजे के साथ राजा ने हाथी के कान में सेना सहित प्रवेश किया। कान काफी अच्छा महल साबित हुआ। वहां गर्मी थी, मॉइस्चर था, नरमाहट भी थी। राजा, उसकी परिवार और उसकी सेना दो साल में ही बढ़कर कई गुनी हो गई। कान छोटा पड़ने लगा। तो जब घर छोटा होने लगता है तो नया घर तलाशा जाता है। यहाँ भी तलाशा गया और प्रयाण के दिन की तारीख तय हुई। निकलते वक्त राजा ने सोचा कि हाथी को कम से कम थैंक यू कर दिया जाए। वे हाथी के समीप पहुंचे और भरसक अपनी आवाज ऊंची करके कहा, ऐ हाथी, तेरे कान में रहकर हमने खूब आनंद किया, आराम से रहे, परिवार बढ़ाया, तेरा शुक्रिया। तुझे जो चाहिए मुझसे मांग ले, तेरी हर ख्वाहिश पूरी की जाएगी।
हाथी ने फिर कान के पास धीमी भिनभिनाहट सुनी। पिछले कुछ समय से यह भिनभिनाहट कुछ ज्यादा ही हो रही थी। हाथी ने परेशान होकर सूंड हिलाई और आवाज के पास सूंड का सिरा पट से गिरा। राजा वहीं चपटा हो गया। दोस्तों, इतिहास एक बड़ा हाथी है। इंसान, राजे महाराजे इसके एक दौर के एक सफे के बराबर भी नहीं। पांच दस साल के लिए कोई मच्छर इस हाथी के कान में घर बना ले तो हाथी उसके काबू में नहीं आ जाता। मच्छरों को चाहिए कि जैसे चुपचाप कान में घुसे थे वैसे ही चुपके से निकल जाएं, इसलिए कि जब इतिहास के हाथी की सूंड घूमेगी तो बड़े से बड़ा राजा चपटा हो जाएगा। खैर दोस्तों, यह कथा किसी इंसान ने ही लिखी है, उस इंसान का धन्यवाद कीजिए। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक पर हैं तो Jan-Man Ki Baat पेज को या फिर मेरे पेज अकाउंट को आनंद कुमार को फॉलो कीजिए। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक इजाजत दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।